नमस्कार दोस्तों मैं फिर से आपको एक बार स्वागत करता हूँ मेरा यूट्यूब चनल देखो और सीखो पे हम आज सीखेंगे एंड्रोइड मोबाईल पे आने वाली एड्स से छुटकारा पाने का तरीखा मोबाईल पर कुछ भी सर्च करते हैं या कुछ भी डाउनलोड करने जाते हैं तो काफी एड्स आ जाते हैं इस वीडियो पे हम आपको बताएंगे उन अन्वांटिड एड्स से बचने का तरीखा शुरू करने से पहले एक जरूरी बात अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सकाइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सकाइब कर लीजिए कि इस तरह का वीडियो मैं लेके आता हो हर रोज आप वीडियो के side में दिख सकते हैं लाल रंग के एक सबस्काइब के बटन है जिस पर आप click करते ही मेरे channel से अब जुर सकते हैं और side में एक गंटी सी रहती है जिस पर आप click करोगे तो जब भी मैं कोई video upload करूँगा तो उस video का सूचना आप तक मिल जाएगी आप account में देख सकते हैं सबसे उपर में Google का option है तो Google में आप click करें जैसे आप Google में click करोगे तो आपको यहाँ दिखाए देगा personal info and privacy तो आप इस पर click कर दें तो आप थोड़ा नीचे आ जाईए नीचे आप देख सकते हैं यहां add setting है यह add setting है तो add setting को अब खोल लीजी है add setting खोलने के बाद add personalization जो है तो इसको अगर आपके मोबाल पे बंद है अगर on है तो इसको बंद कर लीजिए अब देख सकते हैं ये मेरा बंद है तो इसको बंद कर लीजिए ये बंद हो जाने के बाद और नीचे आ जाए और नीचे आने के बाद आप सबसे नीचे आप देख सकते हैं opt out of more ads अब इस पर क्लिक कर रहे हैं जैसे आप इस पर क्लिक कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहां आपके मोबाइल पर अभी कितने ads चालू है चल रहा है तो सारे आपको यहां पर दिखा देगा थोड़ी टाइम लगती है यह होने में थोड़ी टाइम लगती है यह होने में तो अब देख सकते हैं है यहां स्टेट स्टेट चेक कंप्लीट स्टेटस इंपरमिशन इस नोट करेंटली अविलेबल फॉर वन कंपनी अच्छा एक कंपनी के लिए यह स्टेटस अविलेबल नहीं दिखा रहा तो मैं इसको फिर से कंटिन्यू कर दे रहा हूं तो सिंपली इस पर आप क्लीक कर दें कंटिन्यू कर दें अब यहां फिर से देख सकते हैं और पाटिस्टिटिंग कंपनी इस वानट वैंट्विटी सवन कंपनी कंपनीज शेंग आड्स पर यूर ब्राउजर दो कंपनीज आए यूर करेंट आउट आउट 54 थिप्टिफोर कंपनीज से हमको आपट आउट कर दिया हैं make your choice जो है इस पर आप क्लिक कर दें अब यहां से देख सकते हैं सबसे उपर में there are two participating companies reporting that they have enabled interest based ads for this web browser तो इसको आप हटाने के लिए इस उपर में देख सकते हैं select all listed तो इस पर जब क्लिक करोगे तो दो company जो बचे हुए थे इसको भी select कर सकते हैं तो इसके बाद आपको submit your choice जो opt out complete opt out complete हो गया your opt out request for two participating companies were successfully completed for the browser तो यह हो गया अब देख सकते हैं ऐसे करके आप जो भी आप companies customizing ads for your browser आप भीच में देख सकते हैं zero हो गया है तो ऐसे करके आप अपने जो ads ads को आप ब्लॉक कर सकते हैं कुछ भी site खोलते हैं या तो कुछ भी download करते हैं तो जो भी ads आते हैं तो unwanted ads से आपको ऐसे ही बचना होता है तो ऐसे ही आप बच सकते हैं ads से और भी एक तरीका है जो है third party के through से तो आपको play store से आपको एक third party application डाउनलोड करना होता है तो मैं यह भी बता देता हूँ आपको अब play store on कर लीजिए प्लेश्टोर आन कर लीजिए play store on होने के बाद अब प्लेश्टोर पर search करें add guard अब उपर में देख सकते हैं सबसे उपर में add guard जो है अब इस पर click कर दें अब हरा रंग का एक जो application आप देख सकते हैं तो आप इसको install कर लीजिए तो इसके बाद आपके जो mobile पे एड्स जो होते है एड्स आना बंद हो जाता है यह आप देख सकते हैं मेरे mobile पे यह installed है तो मैं इसको दुबारा और install नहीं कर रहा हूँ तो आप ऐसे करके यह वाला लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों के साथ सेयर करें थैंक यू थैंक यू पर वाचिंग